दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूँ। आज अर्थशास्त्र के 27 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे। सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण रहेगी ये वीडियो। पूरी वीडियो का एंड तक देखना भाई, ठीक है। और 27 में से आपका स्कोर कितना रहता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा वीडियो के एंड में जाने के बाद में। वीडियो पसंद आए, क्वेश्चन आंसर्स अच्छे लगे तो लाइक शेयर कर देना। भारत में सबसे संपत्ति वाला राज्य कौन सा है? तो ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, इंपीरियल बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? दोस्तों, इंपीरियल बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? तो सही उत्तर रहेगा 1921, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर टू है, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण हुआ था 1949 में, यानी कि दूसरे क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा दोस्तों? डी हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, मुद्रास्फीति किस कारण से होती है? दोस्तों, राइट आंसर रहेगा मुद्रा पूर्ति में वृद्धि, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का सही आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे दोस्तों? इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर का सही उत्तर सी हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, विश्व में हरित क्रांति के जनक है। विश्व में हरित क्रांति के जनक है नॉर्मन ई बोरेलॉग, यानी कि राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नहीं हो जाएगा। पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर, तो ये आपको याद रखना है। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो मास्टर PDF लेने के लिए आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर Message कर सकते हैं। अभी दिवाली ऑफर चल रहा है तो मात्र डेढ़ सौ रुपये में ऑल सब्जेक्ट की PDF आपको मिल जाएगी। ये ऑफर बहुत ही लिमिटेड समय के लिए है, तो ये जरूर ध्यान रखना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मास्टर PDF का लिंक अवेलेबल है, जिस पर आप क्लिक करके पेमेंट करके PDF ले सकते हैं। व्हाट्सअप नंबर यहाँ पर लिखा हुआ मिलेगा। छठा क्वेश्चन है, गिल्ट एज बाजार किससे संबंधित है?
छठे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? सरकारी प्रतिभूतियां से, यानी कि छठे क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सात है, वेल्थ ऑफ नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? दोस्तों वेल्थ ऑफ नेशन नेशंस पुस्तक के लेखक कौन है? तो राइट आंसर रहेगा एडम स्मिथ, यानी कि सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एट है, चेलिया समिति किससे संबंधित है? राइट आंसर रहेगा कर सुधार से, यानी कि आठवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत में वित्तीय आयोग के गठन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो नौवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अनुच्छेद 280 में, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा। नौवें क्वेश्चन का सही उत्तर ये भी आपको याद रखना है। दसवां क्वेश्चन है, भारत सरकार ने नोटबंदी की घोषणा कब की? दोस्तों दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 8 नवंबर 2016 में, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा दसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 11 है, भारत में सामान और सेवा कर जीएसटी कब शुरू किया गया? तो सामान और सेवा कर यानी कि जीएसटी दोस्तों कब शुरू किया गया था? सेशन अच्छा लगे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर देना। और Economics की सभी वीडियोस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक है, जहां पर आप क्लिक करके सारी वीडियोस देख सकते हैं, या फिर यूट्यूब पर सर्च कर लेना Only Top Study Economics, तो सारी वीडियोस मिल जाएंगी आपको। ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? 1 जुलाई 2017, यानी कि C is the right answer. बारहवां क्वेश्चन है, भारत के संविधान में बजट को क्या कहा जाता है? भारत के संविधान में बजट को क्या कहा जाता है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा वार्षिक बजट स्टेटमेंट, यानी कि बारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ हुई थी?
तो तेरहवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा पंत नगर में, यानी कि थर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारत में विशेष आर्थिक क्षेत्र की नीति कब घोषित की गई थी? दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर रहेगा अप्रैल 2000 में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा फोर्टीन क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, हवाला क्या है? दोस्तों हवाला क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा विदेशी मुद्रा का अवैध कारोबार, यानी कि राइट आंसर इज बी. निम्नलिखित में से आ, कौन भारत में शेयर बाजार के कार्य को नियंत्रित करता है? तो राइट आंसर रहेगा सेबी, यानी कि security exchange board of India. तो सोलहवें क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों बी हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब शुरू हुआ? दोस्तों राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन कब शुरू हुआ? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा अप्रैल 2005 में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा सत्रहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, भारत में उच्चतम मानव विकास सूचकांक किस राज्य में है? दोस्तों अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा केरल में है, यानी कि राइट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, निम्न में से कौन से देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? तो दोस्तों भारत देश की जो अर्थव्यवस्था है वो मिक्स्ड इकोनॉमी है, यानी कि राइट आंसर इज बी. बीसवां क्वेश्चन है, भारत में सबसे संपत्ति वाला राज्य कौन सा है? तो मैंने आप लोगों से अभी टेस्ट क्वेश्चन पूछा था, उसका आंसर बताने के लिए बोला था, तो इसका सही उत्तर रहेगा दोस्तों महाराष्ट्र, यानी कि B is the right answer. दोस्तों इक्कीसवां क्वेश्चन है, ट्रिपल पी यानी कि परचेजिंग पावर प्रायोरिटी के आधार पर भारत का स्थान है। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा तो राइट आंसर इज तीसरे स्थान पर, यानी कि D is the right answer. बाईसवां क्वेश्चन है, जीडी पर, जीडीपी पर कैपिटा के आधार पर सबसे पहले स्थान पर कौन सा देश है?
दोस्तों राइट आंसर रहेगा कतर, यानी कि C is the right answer. तेईसवां क्वेश्चन है, भारतीय अर्थव्यवस्था को गति देने वाला परिवहन का मुख्य साधन क्या है? तो railway is the right answer. तेईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर दोस्तों ए हो जाएगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, भारत में श्वेत क्रांति के जनक कौन माने जाते हैं? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा डॉक्टर वर्गीज कुरियन, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, national miss mineral development corporation of India की हीरे की खान कहाँ स्थित है? पन्ना में, यानी कि राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। छब्बीसवां क्वेश्चन है, भारतीय करेंसी नोट के पीछे भाग पर कितनी भाषाएं मुद्रित होती है? छब्बीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर इज फिफ्टीन, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। छब्बीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, 2000 के भारतीय बैंक नोट पर छापा मंग, मंगलयान क्या दर्शाता है? तो राइट आंसर इज अंतरिक्ष में भारत का पहला उद्यम, यानी कि राइट आंसर इज ऑप्शन है। तो सत्ताईसवें क्वेश्चन का सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? ए हो जाएगा। ये थे हमारे 27 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स। अब आप लोगों ने कितने सही किए हैं ये कमेंट बॉक्स में बताना। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे, ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है। इसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। Only top study app download नहीं किया तो डाउनलोड करिए, फाइव स्टार की रेटिंग करिएगा। उसके बाद में आपको यहाँ से रेगुलर करंट अफेयर की PDF मिलना शुरू हो जाएगी। देखिए, किसी भी एग्जाम की अगर आप तैयारी करते हैं तो हमारे पास आपके लिए मास्टर PDF है, जिसमें history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK सब कुछ आपको मिल जाता है। और अभी दिवाली ऑफर में दोस्तों ये पाँच सौ रुपये वाली PDF मात्र डेढ़ सौ रुपये में आपको मिल जाएगी। ये ऑफर बहुत ही लिमिटेड समय के लिए है और ये ऑफर दोस्तों लेने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है उस पर क्लिक करके पेमेंट करके आप PDF ले पाएंगे। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर भी आप Message करेंगे तो आपको PDF मिल जाएगी। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।